Central bank of India ने रिसेंटली ये शुरू किया है कि जब आप चेकबुक अप्लाई करते हैं तो वह डायरेक्टली आपके घर में डिलीवर हो जाता है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि वो जो चेकबुक होता है वो एक्टिवेट नहीं होता है, मतलब आप उसे यूज़ नहीं कर सकते हैं। उसे एक्टिवेट करवाने के लिए आपको ब्रांच में विजिट करना पड़ेगा, ठीक है। जो भी आपका होम ब्रांच है, जब भी आपका चेकबुक आता है उसके साथ एक छोटा सा फॉर्म होता है, उस फॉर्म में आपको अकाउंट नंबर और आपको साइन करना है और चेकबुक का सीरियल नंबर भर के आपको ब्रांच में विजिट करना पड़ेगा। ब्रांच से वो आपका चेकबुक एक्टिवेट करवाना पड़ेगा, उसके बाद ही आप उस, वो चेकबुक को यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहें तो घर बैठे भी उस चेकबुक को एक्टिवेट कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि घर बैठे आप कैसे अपने चेकबुक को एक्टिवेट कर सकते हैं। चेकबुक एक्टिवेट करने के लिए ये ज़रूरी है कि आपका जो मोबाइल नंबर है आपके अकाउंट के साथ रजिस्टर्ड होना चाहिए। जो आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है आप उसी से अपना चेकबुक एक्टिवेट कर सकते हैं। इसके लिए क्या करना है, हमें अपना मोबाइल मोबाइल लेना है। मोबाइल में आपको मैसेज करना है, मैं आपको अपने मैसेज बॉक्स में चला जाना है और वहाँ पे आपको टाइप करना है act, A C T, act type करना है। उसके बाद एक सिंगल स्पेस देना है, ठीक है, एक खाली जगह देना है। उसके बाद आपको जो भी आपका अकाउंट नंबर है जिसका चेकबुक आया हुआ है उसका अकाउंट का लास्ट का चार डिजिट आपको टाइप करना है, ठीक है। सबसे पहले आपको एक्ट लिखना है, उसके बाद अकाउंट का लास्ट चार डिजिट आपको लिखना है, उसके बाद फिर से एक स्पेस देना है, मतलब फिर से एक खाली जगह देना है। उसके बाद जो चेक नंबर, जो आपका चेकबुक आया हुआ है उसका पहला पेज का एक चेक नंबर लिखा हुआ होता है नीचे में, ठीक है। जो नीचे में जो चेक नंबर है वो चेक नंबर छः डिजिट का चेक नंबर होता है, वो चेक नंबर आपको डाल देना है और उसके बाद ये पूरा मैसेज को आपको भेज देना है इस नंबर पे। ये डेडिकेटेड नंबर है, इस नंबर पे आपको भेजना है double eight two eight four one nine double one two. आप इससे, आप इस मैसेज को जब भेज देंगे तो उधर से एक रिप्लाई आएगा कि dear customer, we have received your request for chequebook activation and is being processed. इसका मतलब है कि आपका चेकबुक रिक्वेस्ट जो है वहाँ पे पहुँच गया है और ये थोड़ी देर में प्रोसेस हो जाएगा। अगर सारा सारा डिटेल सही रहता है तो उधर से थोड़ी देर बाद आपका रिप्लाई आएगा, dear customer, your chequebook activation request is process successfully, Central Bank of India इस तरह से लिखा हो रहेगा। अगर ये सेकंड मैसेज आता है इसका मतलब है कि आपका चेकबुक एक्टिवेट हो गया है, अब आप अपना चेकबुक यूज कर सकते हैं, आपको ब्रांच विजिट करने का ज़रूरत नहीं है। सेकेंड केस ये भी हो सकता है, अगर कोई भी डिटेल आपने गलत डाला है, लाइक अकाउंट नंबर या फिर चेक नंबर कुछ भी गलत डाला है, तो, तो उधर से ये रिप्लाई आएगा कि your request for chequebook activation could not be process due to wrong account number या रॉन्ग चेक नंबर, मतलब गलत चेक नंबर या गलत अकाउंट नंबर के कारण आपका ये जो एक्टिवेट है चेकबुक नहीं हुआ है, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा कि आपको फिर ब्रांच विजिट करना ही पड़ेगा।
अगर आपने सब सही डिटेल डालते हैं आप तो आपका चेकबुक एक्टिवेट हो जाएगा और नहीं तो फिर आपको ब्रांच विजिट करना पड़ेगा। ये भी कर सकते हैं कि अगर आपका मैसेज से नहीं होता है तो आप मोबाइल बैंकिंग या नेट बैंकिंग अगर आप यूज करते हैं तो उससे भी आप अपना चेकबुक एक्टिवेट कर सकते हैं। मोबाइल बैंकिंग में आप अगर चेक सर्विसेज में जाते हैं तो वहाँ पे चेकबुक एक्टिवेशन रहता है, वहाँ पे आप सारा डिटेल डाल के एक्टिवेट कर सकते हैं। या अगर आप नेट बैंकिंग यूज करते हैं तो नेट बैंकिंग में आपको इंक्वायरी एंड रिक्वेस्ट में चेकबुक एक्टिवेशन का ऑप्शन मिल जाएगा, वहाँ से भी आप अपना चेकबुक एक्टिवेट कर सकते हैं। लेकिन सबसे ईजी है मैसेज वाला है, क्योंकि आपका जो मोबाइल नंबर है रजिस्टर्ड है तभी आपका चेकबुक घर में आता है और आपको उसी मोबाइल नंबर से बस एसएमएस करना है। जो मैंने फॉर्मेट बताया उसी फॉर्मेट पे आप एसएमएस कर दीजिए, आपका चेकबुक एक्टिवेट हो जाएगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल banking Beats को सब्सक्राइब करिए।